हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग इस वीडियो में मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा 2024 का बारे में बात करेंगे कि रिजल्ट कब आएगा, पासिंग मार्क्स क्या होगा, ये सारा चीज़ बात इसमें क्लियर करेंगे। पैसा आप लोग का कब मिलेगा, कितना मिलेगा, कितना परसेंटेज लाना होगा, S C S T O B C general का कितना छूट है, ठीक है। और इस तरीके से आप वीडियो को शुरू से अंत तक देखिए, आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। देखिए, सबसे पहले रिजल्ट के बारे में बात करते हैं, ध्यान से देखिए रिजल्ट कब तक आएगा, सबसे पहले इसको क्लियर करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं, पहले हम लोग देखेंगे 2022 के बारे में, ठीक है। 2022 का जो रिजल्ट है वो नवंबर महीना में आया था, ठीक है ना। वही बात कर लेते हैं 2023 में, तो 2023 का रिजल्ट भी नवंबर महीना में ही आया था, है ना। 2022 का रिजल्ट नवंबर में आया, 2023 का भी रिजल्ट नवंबर में आया। तो देखिए, अब जो है इस साल 2024 का रिजल्ट, इसमें भी संभावना है कि नवंबर और दिसंबर यही दोनों महीना के बीच में आ सकता है, ठीक है। नवंबर में अगर नहीं आया तो दिसंबर तक में आ जाएगा। बस आपको याद रखना है नवंबर और दिसंबर में आपका रिजल्ट आने वाला है, ठीक है। ये बात क्लियर हो गई कि रिजल्ट कब आएगा। अब बात कर लेते हैं पासिंग मार्क्स क्या है, ठीक है, कितना नंबर आएगा पासिंग मार्क्स, तो उसके बारे में यहाँ पर समझते हैं। देखिए, जनरल यूआर मतलब होता है अनरिजर्व्ड कैटेगरी के लिए लोग, है ना। यूआर जनरल हुआ, एससी एसटी ओबीसी सबको 60 परसेंट मिनिमम, 60 परसेंट मिनिमम मतलब 60 प्रतिशत जो है ना कम से कम आपको लाना है। दोनों में मिला के आप लोग का दो खंड का परीक्षा हुआ, एक मैट वाला और एक सेट वाला, ठीक है। दो खंड था, एक मैट और एक सेट, तो दोनों मिला के 60 प्रतिशत अगर आ जाता है कम से कम 60 प्रतिशत, ठीक है ना, तो आप पास हैं। और अगर आप 60 प्रतिशत से ज्यादा भी लाते हैं तब तो और बढ़िया बात है, ठीक है। लेकिन 60 से कम नहीं होना चाहिए, मतलब उनसठ नहीं होना चाहिए, अंठावन नहीं होना चाहिए, है ना, कम नहीं होना चाहिए। तो ये मैंने आपको बता दिया कि पासिंग मार्क्स क्या होगा और कौन सा कैटेगरी का कितना होगा, ठीक है। चलिए अब आगे बात कर लेते हैं। देखिए 180 का, 180 क्या है, तो टोटल क्वेश्चन 180 का 60 प्रतिशत, मतलब अभी जैसे मैंने अभी बताया आपको कि 60 प्रतिशत लाना है किसमें, मैट में और सेट में, दोनों में मिला के, तो 60 प्रतिशत का मतलब कितना नंबर हुआ, कितना नंबर लाइएगा तो पास हो जाइएगा। तो 180 नंबर का आप लोग का एग्जाम हुआ, 180 क्वेश्चन का, है ना, तो 180 नंबर हुआ, तो 180 का 60 प्रतिशत निकालिएगा, तो 180 गुना 60 करिएगा, बट्टा के नीचे में 100 लिखिएगा, प्रतिशत को हटाने के लिए भाग में आपको 100 लगाना पड़ेगा। एक जीरो से एक जीरो, फिर एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, बचा यहाँ छह और अठारह गुना करिएगा तो अठारह छक अठहत्तर से मतलब 108 अंक आपका आ जाएगा। मतलब इसका हुआ कि 180 का 60 प्रतिशत कितना अंक हुआ, 108 अंक हुआ।
अगर 60 प्रतिशत का अंक में देखा जाए कितना नंबर आपका होना चाहिए पास करने के लिए तो 108 नंबर आपको चाहिए पास होने के लिए, कम से कम। लेकिन ध्यान रहे 107, 106, 105 अगर हो गया तो फिर आप पास की काउंटिंग में नहीं आइएगा। 108, 109, 110 ये इस तरीके से अगर नंबर आया है तो आप पास हैं, ठीक है। तो आप अपने अनुसार देख लीजिएगा, आंसर की अपलोड हो चुका है ऑलरेडी, आप मिला लीजिएगा, ठीक है। अब आगे और भी डिटेल से जानेंगे, अभी बहुत सारा कंडीशन बाकी है, ठीक है। बहुत सारा कंडीशन ऐसा ऐसा है जो कि बच्चे को समझ में नहीं आता है, तो वो चीज समझ लेना है। देखिए यहाँ पर मैंने स्टार लगाया है क्योंकि ये जो है ना बहुत बड़ी चीज है लिखा हुआ है यहाँ पर, समझिए इसको। प्रत्येक खंड मतलब जो सेक्शन आप लोग का दो सेक्शन मिला था, एक मैट का और एक सेट का, है ना, नब्बे नब्बे क्वेश्चन करके। तो देखिए प्रत्येक खंड मतलब मैट में भी आपको 40 परसेंट और सेट में भी आपको 40 परसेंट लाना है, ठीक है। ध्यान देखिए, पहले तो मैंने आपको बताया कि मैट और सेट दोनों मिला के कितना परसेंट होना चाहिए, 60 परसेंट, ठीक है। मैट सेट दोनों मिला के 60 परसेंट आ गया तो समझिए आप पास है। अब आगे क्या कंडीशन है कि आपका मैट में 40 परसेंट होना चाहिए और सेट में भी 40 परसेंट होना चाहिए। मतलब मैट में आपका 90 क्वेश्चन था और सेट में भी आपका 90 क्वेश्चन था, तो 90 का 40 परसेंट क्या होगा, तो यहाँ मतलब 40 परसेंट होगा, ठीक है। देखिए 90 का का मतलब गुना हुआ है ना, यहाँ गुना का चिन्ह दे दिया, 90 का 40 परसेंट छत्तीस आएगा कैसे, तो 90 गुना 40 करिएगा बट्टा में 100 करिएगा और एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, तो नौ चौके छत्तीस अंक आ जाएगा। मतलब मैट में, ठीक है, खंड ए मैट में 90 का 40 प्रतिशत कितना अंक हुआ, कितना नंबर हुआ, 36 नंबर। मतलब आपको मैट में 36 नंबर लाना है, कम से कम 36 नंबर लाइए या फिर इससे अधिक लाइए, ठीक है, 36 या 36 से अधिक, कम नहीं होना चाहिए ये, ठीक है। और सेट में भी आपका 36 नंबर आना चाहिए, 36 से कम नहीं। अब यहाँ पर कंडीशन ये है कि अगर आप मैट में 90 नंबर ले आते हैं, ठीक है, मान लिया जाए 90 में 90 नंबर ले आया, या फिर समझिए कि मैट में आपने सत्तर नंबर ले आया, ठीक है, कितना लाया 70, और इसमें आपने कितना लाया 20 नंबर लाया, ठीक है, तो 20 में तो आप फेल हो जाएंगे क्योंकि 40 परसेंट नहीं पूरा होगा, 90 का 40 परसेंट बीस नहीं पूरा होगा और 90 का 70 परसेंट तो 40 परसेंट से ज्यादा हो जाएगा, मतलब एक में ज्यादा हो रहा है और एक में कम हो रहा है, तो इस स्थिति में आप यहाँ पर फेल हो जाएंगे, ठीक है। आपको यहाँ पर अच्छे से समझ लेना है। मैट में भी आपका 40 परसेंट होना चाहिए मतलब 36 नंबर, सेट में भी आपका 40 परसेंट होना चाहिए मतलब 36 नंबर। अगर इसमें कम हुआ तो फिर भी आप फेल हैं, अगर इसमें भी कम हो गया 36 नंबर से तो फिर भी आप फेल हैं। दोनों में 36 या 36 से ज्यादा होगा तो आप पास हैं। क्लियर है ये चीज? अगर आपको कहीं कंफ्यूजन है तो आप कमेंट में जरूर लिखिएगा, ठीक है, जो भी आपका डाउट है। अब देखिए 40 परसेंट किसके लिए है, तो जनरल ओबीसी के लिए है, ठीक है। प्रत्येक खंड में ये 40 परसेंट वाला जो बात है मैट में और सेट में, ये ओबीसी और जनरल के लिए है। एससी एसटी के लिए 35 परसेंट है, मतलब 35 नंबर। तो आप निकाल लीजिएगा 90 का 35 प्रतिशत कितना होगा, ठीक है, आराम से निकाल सकते हैं। तो इस तरीके से अब आगे बात कर लेते हैं पास, ठीक है। पास होने पर अगर आप पास हो जाते हैं तो आपको बारह हजार रुपया मिलेगा साल में, ठीक है। कितना साल तक? तो चार साल तक। तो चार साल में कितना मिल गया? बारह चौक अड़तालीस हजार, बारह हजार एक साल में, चार साल में बारह चौक अड़तालीस हजार आपको मिलेगा। देखिए अगर आपका नाइन्थ में मिल गया बारह हजार तब तो पक्का है कि टेंथ में आपका फिर मिलेगा, ट्वेल्थ में मिलेगा, इलेवेंथ में मिलेगा। लेकिन इसमें भी फिर कंडीशन है, कंडीशन पर कंडीशन, कंडीशन पर कंडीशन लगाया जा रहा है। चलिए कंडीशन क्या है वो भी जान लेते हैं। देखिए पैसा कब तक मिलेगा, मतलब आप लोग का अकाउंट में, मीन्स आप लोग का अकाउंट में कब तक आएगा पैसा, तो देखिए समझिए कब आएगा, कैसे आएगा, क्लास नाइन्थ में, ठीक है, ध्यान से सुनिए इसको, क्लास नाइन्थ में, ये भी इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है, यहाँ पर ये कंडीशन है, क्लास नाइन्थ में अगर आप 60% लाते हैं रिजल्ट, ठीक है, एक साल आप पढ़ रहे हैं, जैसे 2025 में आप एडमिशन लिए तो 2026 में आपका रिजल्ट पास होगा नाइन्थ का, और अगर 24 में मतलब इस वर्ष ले रहे हैं, इस साल, इस साल अगर नाइन्थ में है, है ना, 24 में, तो 25 में आपका रिजल्ट आएगा नाइन्थ क्लास का, तो कितना नंबर आना चाहिए, साठ परसेंट, सिक्सटी परसेंट आना चाहिए नाइन क्लास में आपका रिजल्ट, है ना। सिक्सटी परसेंट अगर आप रिजल्ट लाते हैं तब आपका रिजल्ट जब पास आ जाएगा रिजल्ट 2025 में नाइन क्लास का, तब आपको पैसा मिलेगा। अगर सिक्सटी परसेंट से कम आ गया तो फिर आपको पैसा नहीं मिलेगा। इस कंडीशन को भी याद रखिएगा। फिर से समझा देते हैं, देखिए अभी 2024 चल रहा है, तो अभी 2024 में आप नाइन क्लास में हैं, तो 2025 में आप नाइन क्लास का एग्जाम दे चुके होंगे, है ना, और 2025 में आप पास हो जाएंगे एग्जाम देने के बाद, तो पास होने के बाद आपका रिजल्ट देखा जाएगा कि आप 60% से पास हुए हैं या फिर 60 से कम। अगर आप 60% से कम पास हुए हैं तो आपका पैसा नहीं आएगा, मतलब आपको पैसा नहीं मिलेगा, ठीक है। और अगर 60% है या फिर 60 से अधिक है तो फिर आपको पैसा मिलेगा, ठीक है। 2025 में आपका रिजल्ट देखा जाएगा नाइन क्लास का। ये बात हुआ नाइन क्लास का। अब चलिए आगे बात कर लेते हैं, जैसे कि क्लास नाइन का पैसा तो समझ में आ गया, 60% के साथ पास होने के बाद ही पैसा मिलेगा। अब टेन क्लास का कब मिलेगा, तो देखिए नाइन क्लास का पैसा तो आपको जब टेन क्लास में आप चले जाएंगे, है ना, पास होके 60% के साथ रिजल्ट आ जाएगा टेन क्लास में, है ना, मतलब 2025 में, तो टेन क्लास में आपका पैसा आएगा। नाइन क्लास का पैसा टेन क्लास में आएगा। अब टेन क्लास का पैसा जो है ना वो इलेवन क्लास में आएगा जब आप पास कर जाएंगे 60% के साथ इसमें भी। और इलेवन क्लास का पैसा आपका ट्वेल्थ में आएगा जब आप इलेवन क्लास 60% के साथ पास कर जाएंगे। और ट्वेल्थ क्लास का पैसा कब आएगा, तो जब आप ट्वेल्थ क्लास पास हो जाएंगे, है ना, कितना परसेंट के साथ, 60% के साथ, ट्वेल्थ क्लास का रिजल्ट 60% के साथ आप पास हो जाएंगे, उसमें आपको पैसा मिल जाएगा ट्वेल्थ क्लास का, ठीक है। तो इस तरीके से ये, ये मैंने आपको सारा चीज बताने का प्रयास किया इस वीडियो के माध्यम से कि कहाँ कहाँ पर आपको कंफ्यूजन था, कहाँ कहाँ पर मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति परीक्षा 2024 का बारह हज़ार प्रत्येक साल मिलने के लिए क्या क्या चीज़ होना चाहिए क्या क्या चीज़ करना पड़ता है, कितना मेहनत करना पड़ता है तो वो सारा चीज़ मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको समझाने का प्रयास किया। उम्मीद करते हैं कि आपको सारा चीज़ अच्छे से समझ में ज़रूर आ गया होगा, ठीक है। अगर आपको कहीं समझ में नहीं आया है, कहीं डाउट है, तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है ना। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ साथ में बेल आइकन का नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों को भी शेयर करने ना भूलिएगा, ठीक है, ताकि आपके दोस्तों को भी हेल्प मिल सके, ठीक है, ये सब चीज़ जानकारी मिल सके उसको भी, और आप लोग अच्छे से मेहनत कर सके और अच्छे से आगे बढ़ सके, अपना पढ़ाई को जारी रख सके। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक bye, thank you for watching this video.